नमस्कार, daily pcs gk प्रोग्राम में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं अभ्यास प्रश्न से। प्रश्न था, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है? बोडो, मैथिली, उर्दू या फिर अंग्रेजी। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, अंग्रेजी। संविधान की आठवीं अनुसूची में निम्नलिखित 22 भाषाएं शामिल हैं: असमिया, बांग्ला, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, ओडिया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, बोडो, संथाली, मैथिली और डोगरी। इन भाषाओं में से चौदह भाषाओं को संविधान के प्रारंभ में ही शामिल कर लिया गया था। इस अनुसूची में भारत गणराज्य की आधिकारिक भाषाओं को सूचीबद्ध किया गया है। भारतीय संविधान के भाग सत्रह में अनुच्छेद 343 से 351 तक शामिल अनुच्छेद आधिकारिक भाषाओं से संबंधित है। हालांकि यह ध्यान देने योग्य है कि किसी भी भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए कोई निश्चित मानदंड निर्धारित नहीं है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, अंग्रेजी। आप में से अधिकतर स्टूडेंट्स ने इसका जवाब कमेंट सेक्शन में सही भेजा था। जवाब भेजने के लिए शुक्रिया। आइए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद हिंदी भाषा को विकसित और उसका प्रसार करने का प्रावधान करता है ताकि वह भारत की समग्र संस्कृति के सभी तत्वों की अभिव्यक्ति के माध्यम के रूप में कार्य कर सकें? अनुच्छेद 351, अनुच्छेद 352, अनुच्छेद 353 या फिर अनुच्छेद 354। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, अनुच्छेद 351। अनुच्छेद 351 में हिंदी भाषा को विकसित और उसका प्रसार करने का प्रावधान करता है ताकि वह भारत की समग्र संस्कृति के सभी तत्वों की अभिव्यक्ति के माध्यम के रूप में कार्य कर सके। यह आठवीं अनुसूची का हिस्सा है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, अनुच्छेद 351। अगला प्रश्न है, बोचासनवासी अक्षर पुरुषोत्तम स्वामी नारायण संस्था का गठन किस वर्ष किया गया? 1903, 1904, 1905 या फिर 1906। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, 1905। हाल ही में बीएपीएस स्वामी नारायण संस्था द्वारा दुबई अबू धाबी शेख जायद राजमार्ग पर अल रहबा के पास अबू मुरीखा में हिंदू मंदिर का निर्माण किया गया है।
मंदिर के लिए बड़ी संख्या में गुलाबी बलुआ पत्थर उत्तरी राजस्थान से अबू धाबी ले जाया गया था। बात करें बोचासनवासी अक्षर पुरुषोत्तम स्वामी नारायण संस्था के बारे में, तो यह स्वामी नारायण संप्रदाय के भीतर एक हिंदू संप्रदाय है। इसका गठन वर्ष 1905 में यज्ञ पुरुष दास द्वारा उनके दृढ़ विश्वास के बाद किया गया था। स्वामी नारायण गुणातीतानंद स्वामी से शुरू होने वाले गुरुओं की एक वंशावली के माध्यम से पृथ्वी पर मौजूद रहे। अगला प्रश्न है, किस वर्ष उत्तर प्रदेश पुलिस का आतंकवाद निरोधी दस्ता बनाया गया? 2007, 2008, 2009 या फिर 2010? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए 2007। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा वर्ष 2007 में आतंकवादी घटनाओं से निपटने हेतु आतंकवाद निरोधक दस्ता का गठन किया गया था। आतंकवाद निरोधक दस्ता उत्तर प्रदेश में कई ऑपरेशन टीमें एटीएस मुख्यालय पर एवं फील्ड यूनिट्स उत्तर प्रदेश के विभिन्न जनपदों में कार्यरत है। हालांकि यह आमतौर पर आतंकवाद के खुफिया पहलुओं से निपटता है, लेकिन यह वर्ष 2017 से अपनी सामरिक आतंकवाद विरोधी क्षमताओं को बढ़ा रहा है। प्रदेश की विस्तृत सीमा एवं आतंकवाद, नक्सलवाद की गंभीर समस्या के दृष्टिगत उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा वर्ष 2017 में आतंकवाद निरोधक दस्ता के अंतर्गत स्पेशल पुलिस ऑपरेशंस टीम का गठन किया गया। अगला प्रश्न है, भारतीय विदेश सेवा दिवस कब मनाया जाता है? 10 जनवरी, 24 मार्च, 9 अक्टूबर या फिर 1 दिसंबर। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 9 अक्टूबर। भारत सरकार ने 9 अक्टूबर 1946 को विदेशों में भारत के राजनयिक, कॉन्सुलर और वाणिज्यिक प्रतिनिधित्व के लिए भारतीय विदेश सेवा की स्थापना की। स्वतंत्रता के साथ विदेश और राजनीतिक विभाग का लगभग पूर्ण परिवर्तन हो गया, जो तब नया विदेश मंत्रालय बन गया। भारतीय विदेश सेवा की उत्पत्ति का पता ब्रिटिश शासन में लगाया जा सकता है, जब विदेशी यूरोपीय शक्तियों के साथ व्यापार करने के लिए विदेश विभाग बनाया गया था। आईएफएस के अंतर्गत कार्यालय हैं राजदूत, उच्चायुक्त, महावाणिज्य दूत, संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि और विदेश सचिव कुछ ऐसे कार्यालय हैं जो भारतीय विदेश सेवा के सदस्यों के पास होते हैं। अगला प्रश्न है, नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जिसे एशिया का सबसे बड़ा हवाई अड्डा भी कहा जाता है, कहाँ विकसित किया जा रहा है? चित्रकूट, गौतम बुद्ध नगर, गोरखपुर या फिर सिद्धार्थ नगर। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी गौतम बुद्ध नगर। उत्तर प्रदेश सरकार ने वर्ष 2024-25 के बजट में गौतम बुद्ध नगर में आगामी नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के लिए 1150 करोड़ रुपए आवंटित किए हैं।
यह हवाई अड्डा एशिया का सबसे बड़ा हवाई अड्डा है। यह हवाई अड्डा विश्व का चौथा सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा और उत्तर प्रदेश का पांचवां अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा होगा। यह दिल्ली एनसीआर में इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के बाद दूसरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा होगा। अगला प्रश्न है, Ude Desh Ka Aam Nagrik यानी उड़ान योजना को किस वर्ष लॉन्च किया गया? 2013, 2014, 2015 या फिर 2016? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी 2016। Ude Desh Ka Aam Nagrik योजना को वर्ष 2016 में नागरिक उड्डयन मंत्रालय के तहत एक क्षेत्रीय कनेक्टिविटी योजना के रूप में लॉन्च किया गया था। इसे राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन नीति 2016 की समीक्षा के आधार पर तैयार किया गया था और इसे 10 वर्षों की अवधि तक लागू रहने की योजना बनाई गई थी। इस योजना के तहत आरसीएफ बनाया गया था, जो कुछ घरेलू उड़ानों पर लेवी के माध्यम से योजना की वीजीएफ आवश्यकताओं को पूरा करता है। वीजीएफ का अर्थ है एक मुश्त या आस्थगित अनुदान, जो कि आर्थिक रूप से उचित लेकिन वित्तीय व्यवहार्यता से कम होने वाली बुनियादी ढांचा परियोजनाओं का समर्थन करने के लिए प्रदान किया जाता है। अगला प्रश्न है, कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना की गई 1974, 1977, 1980 या फिर 1984? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए 1974। कृषि विज्ञान केंद्र यानी केवीके राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रणाली का एक अभिन्न अंग है। पहला केवीके वर्ष 1974 में पुडुचेरी में स्थापित किया गया था। केवीके का अधिदेश इसके अनुप्रयोग और क्षमता विकास के लिए प्रौद्योगिकी मूल्यांकन तथा प्रदर्शन है। इसका उद्देश्य प्रौद्योगिकी मूल्यांकन, शोधन और प्रदर्शनों के माध्यम से कृषि और संबद्ध उद्यमों में स्थान विशिष्ट प्रौद्योगिकी मॉड्यूल का मूल्यांकन करना है। केवीके गुणवत्तापूर्ण तकनीकी उत्पाद, बीज, रोपण सामग्री, जैव एजेंट, पशुधन भी उत्पादित करते हैं और इसे किसानों को उपलब्ध कराते हैं। केवीके योजना भारत सरकार द्वारा 100% वित्त पोषित है और केवीके कृषि विश्वविद्यालयों, आईसीएआर संस्थानों, संबंधित सरकारी विभागों और कृषि में काम करने वाले गैर सरकारी संगठनों यानी एनजीओ को स्वीकृत है। केवीके प्रयोगशालाओं और कृषि भूमि के बीच एक पुल के रूप में कार्य करते हैं। सरकार के मुताबिक 2022 तक किसानों की आय दोगुनी करने के लक्ष्य को पूरा करने के लिए ये महत्वपूर्ण है। अंतिम प्रश्न है, हरियाणा राज्य स्थानीय उम्मीदवारों का रोजगार अधिनियम किस वर्ष अधिनियमित किया गया था? 2020, 2021, 2022 या फिर 2023? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 2022।
हरियाणा राज्य स्थानीय उम्मीदवारों का रोजगार अधिनियम 2020 में 10 या अधिक कर्मचारियों वाली फर्मों को राज्य अधिवास के योग्य उम्मीदवारों के लिए तीस हजार रुपये प्रति माह से कम वेतन की पेशकश करने वाली सभी रोजगारों में से पिचहत्तर प्रतिशत आरक्षित करने की आवश्यकता है। हरियाणा ने वर्ष 2022 की शुरुआत में हरियाणा राज्य स्थानीय उम्मीदवारों का रोजगार अधिनियम 2020 लागू किया। इस अधिनियम में कंपनियों, सोसाइटी, ट्रस्ट, साझेदारी फर्म और बड़े व्यक्तिगत नियोक्ताओं सहित विभिन्न संस्थाएं शामिल थी। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी 2022। आइए नोट कर लेते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा अधिवासियों के लिए रोजगार आरक्षण विधेयक या कानून की घोषणा की गई है? झारखंड, महाराष्ट्र, राजस्थान या फिर पश्चिम बंगाल? इसका उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में जरूर भेजिएगा। अगले सेशन में नए प्रश्नों के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहिए and stay motivated.
Dear viewers, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।